सर्दियों में मेरी टेरेस पर कुछ सब्जियों की आज पहली हार्वेस्टिंग आपके साथ फ्रेंड। और सबसे बड़ी बात ये होती है कि जब आपकी टेरेस पर इतनी हेल्दी और ऑर्गेनिक वेजिटेबल ग्रो होती है, सूर्योदय का एक दृश्य भी आपके साथ और सबसे पहली बार जो है ब्रोकली की हार्वेस्टिंग आज आपके साथ। और ये देखिए कितना बड़ा जो है ये फ्लावर और कितना हेल्दी ब्रोकली मेरी टेरेस पर हो रही है। कुछ मैंने आपके साथ साझा भी करे हैं और कुछ रह गए थे तो उनकी हार्वेस्टिंग आज। और ये देखिए दूसरी एक और मैं ब्रोकली ले ले रही हूँ, यहाँ से मैं ले ले रही हूँ थोड़ा धनिया पत्ती। और धनिया जो है काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में मेरी टेरेस पर हो रहा है। और ये मेरे पास थे फ्रिज के थर्माकोल के जो नीचे और ऊपर जो उसके लगते हैं साइड में पतले पतले से ये दो डब्बे, और इन पर मैं हमेशा जो है धनिया ही बोती हूँ। बहुत अच्छा इसमें मेरा धनिया होता है। साथ ही में यहाँ से मैं ले ले रही हूँ कुछ मिर्चें, गोल गोल चिल्ली। और मिर्चें तो कुछ तो मेरी टेरेस पर जो पुरानी हो चुकी है बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है, कुछ ये हैं और कुछ नई पौध जो है मेरी टेरेस पर निकल रही हैं। तो आप देखिए कितने बढ़िया से जो है ये मिर्चें हो रही हैं। तो कुछ मैंने ले ली यहाँ से मिर्चें, और बहुत तीखी ये मिर्चें हैं फ्रेंड, गोल गोल देखिए बेर की तरह या स्ट्रॉबेरी की तरह। और साथ ही मैं यहाँ से मैं ले ले रही हूँ कुछ लाल मूली। और लाल मूली फुल ऑफ वाटर होती है, बहुत स्वादिष्ट ये खाने में होती है और पूरा भरपूर मात्रा में जो है इसमें रफेज होता है, तो बहुत अच्छा होता है हमारे स्टमक के लिए। और इसको देख कर के तो मन इतना खुश हो जाता है कि देखिए कलर भी तो कितना खूबसूरत है, देखने में इतनी खूबसूरत है और खाने में भी बहुत स्वादिष्ट है। तो आप ज़रूर अपनी टेरेस पर ग्रो करें लाल मूली। और मूली जो होती है फ्रेंड, जैसे कि हमारे लीवर के लिए भी बहुत अच्छी होती है। और सबसे बड़ी बात है कि जब मूली जैसे सर्दियों में बहुत कुछ हम लोग गरम-गरम खाते हैं तो कई बार जो है लीवर उससे अफेक्टेड होने लगता है। तो अगर ऐसे में मूली का सेवन भी किया जाए तो वो भी बहुत अच्छा हमारे लिए बहुत लाभदायक होता है। मूली का मूली का सैलेड बना लीजिए, परांठे बना लीजिए, बट ये रेड वाली मूली तो आप सिर्फ सैलेड में खाइए, बहुत स्वादिष्ट होती है। तो और ये मैंने ग्रो बैग में उगाए हैं अपने टेरेस में। और ये जो मेरा ग्रो बैग है ये है मेरा बारह अठारह बाई नौ का ग्रो बैग है और उसमें ये बढ़िया से जो है ग्रो हो रही है। साथ ही में इस पर lemon, और lemon पे देखिए आप फ्लावरिंग भी कितने अच्छे से हो रही है और पुराने फ्रूट्स भी देखिए आप कितने लग रहे हैं ढेरों। तो इस तरीके से मेरा प्लांट देखिए कितना हेल्दी हो रखा है। पुराने फ्रूट्स देखिए अभी हार्वेस्टिंग के लिए हो ही रहे हैं तैयार, और साथ ही में नए फ्लावरिंग। तो ये मेरा एक सदाबहार lemon का प्लांट है और मैं क्या इसमें देती हूँ, मैंने इस पर वीडियो आपको साझा कर रखा है चैनल पर, तो आप जा कर के चेक कर सकते हैं, या मैं लिंक दे दूँगी डिस्क्रिप्शन में कि जिससे आपके प्लांट पर भी इतने ढेरों lemon आप भी ग्रो कर सको। साथ ही में टमाटर, और टमाटर देखिए कितनी बढ़िया जो है इस पर फ्रूटिंग हो रही है मेरे टमाटर की। अभी कुछ कच्चे हैं तो जो पके हुए हैं सिर्फ वही निकालूंगी, बाकी जो कच्चे हैं उनको डिस्टर्ब नहीं करूँगी। सबसे बड़ी बात है फ्रेंड, आपको अपने प्लांट से अगर आप पके हुए फ्रूट्स को हार्वेस्ट करते हैं तभी नए फ्रूट्स आपके प्लांट पर डेवलप होते हैं। अगर आप टाइम से पके हुए फ्रूट्स को हार्वेस्ट नहीं करते हैं तो पुराने नए फ्रूट्स नहीं डेवलप होते हैं। साथ ही मैं यहाँ से मैं ले ले रही हूँ कुछ palak के पत्ते, और palak भी ये एक उगाया था इस ग्रो बैग में, साथ ही में इसमें मटर है, तो बहुत ही बढ़िया और हेल्दी ये palak हो रहा है। और मैं तो ये सोचती हूँ फ्रेंड, जो भी मुझे टेरेस पर मिलता है वो मुझे गॉड गिफ्ट है, क्योंकि टेरेस पर इतनी सब्जियाँ उगा पाना मैंने शायद कभी सोचा भी नहीं था, लेकिन रिज़ल्ट आपके सामने है। साथ ही में यहाँ से मैं कुछ ले ले रही हूँ बीन्स, और बीन्स भी बहुत अच्छी क्वांटिटी में हो रही है मेरी टेरेस पर। और बीन्स एक ऐसी वेजिटेबल है जो ऑल ओवर ईयर आपके गार्डन में होती रहती है, तो आप इसको हमेशा बो सकते हैं। मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, सिर्फ रेन में मुझे बीन्स के कुछ खास रिजल्ट नहीं मिलते हैं, अदरवाइज़ हमेशा जो है बीन्स मेरी टेरेस पर ग्रो होती ही रहती है। और कुछ टमाटर मैं यहाँ से भी ले ले रही हूँ। ये थोड़ा टमाटर का प्लांट थोड़ा सा ख़राब सा हो रहा है, बट चल रहा है, ठीक है। और ये देखिए आप, बहुत ही अच्छा। तो जैसे मैं बता रही थी आपको कि टमाटर एक ऐसी वेजिटेबल है जिसको इसको भी आप सब पूरे साल भर ग्रो कर सकते हैं और बहुत अच्छे से ये चल जाता है आपके गार्डन में। साथ ही में यहाँ से कुछ बेथू और, और एक बार मैं फिर लाल मूली, और ये मेरी क्यारी में भी हो रही है, तो मैंने कहा कुछ और मैं यहाँ से निकाल लूँ। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि लाल मूली मुझे बहुत पसंद है, तो मैं इसको अपने सैलेड में, अपने डाइट में ज़रूर शामिल करती हूँ। और कुछ इस प्रकार की मेरी हार्वेस्टिंग रही। तो होप सो आपने वीडियो को एंजॉय किया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, और अगर वीडियो बहुत अच्छे लगे तो आगे तक भी ज़रूर शेयर करें friend. Thank you, bye, happy gardening.